नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल jiwan jine ki kla में। जी हाँ, आज का टॉपिक है मोटापे को दूर करने से रिलेटेड। आज की डेट में बच्चे, बूढ़े, जवान सभी की ये समस्या है कि मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अगर मोटापा बढ़ते हैं तो इसके साथ-साथ ही आपका शरीर बहुत सारी बीमारियों का घर बन जाता है, क्योंकि मोटापा अपने आप में ही एक बहुत बड़ी बीमारी है और ये आपके शरीर को न तो ढंग के कपड़े पहनने देता है और ना ही आप सही ढंग का खाना खा पाते हैं। बहुत सारे लोग डाइटिंग करते रहते हैं, लेकिन सोचिए ज़रा सही ढंग से कि क्या डाइटिंग इसका सॉल्यूशन हो सकता है? जी नहीं। सबसे पहला जो सॉल्यूशन है इसका वो ये है कि आपने कोई ना कोई तो गड़बड़ी की है, क्योंकि आप स्टार्टिंग से ही तो मोटे नहीं थे, फिर आपने लाइफ में कुछ ना कुछ अपनी दैनिक रूटीन में गड़बड़ियाँ की हैं जिसकी वजह से आपका वज़न बढ़ा है। इसीलिए सबसे पहली चीज़ माइंड में जो आपको बैठानी है वो ये है कि आपको आगे से अपनी बैड हैबिट्स को कट करना है। आप अच्छे से जान सकते हैं अपने बारे में कि आप फास्ट फूड का ज़्यादा सेवन करते हैं, इस वजह से आपका वज़न बढ़ रहा है, या फिर बहुत सारे लोगों को थायराइड की वजह से प्रॉब्लम होती है, या फिर बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। सबसे पहले आप रीज़न को समझें कि आपका वज़न क्यों बढ़ा है और उस रीज़न को ही मिटा दें। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है अगर आपको स्वस्थ रहना है तो। लेकिन मैं आज आप सभी को किसी खाद्य पदार्थ के माध्यम से अपने वेट को कंट्रोल करने के बारे में नहीं बताऊंगा, बल्कि मैं आज कुछ एक ऐसे आसन बताने जा रहा हूं, योगासन, जिनके सहारे आप अपने वजन को कंट्रोल कर सकते हैं। जी हाँ, आइए जानते हैं वो कौन-कौन से आसन हैं जिनको करने से आप अपना वजन कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहला आसन भुजंग आसन। जी हाँ, पेट की चर्बी को कम करने के लिए भुजंगासन को सबसे उत्तम आसन माना जाता है। इसके लिए सबसे पहले आप ज़मीन पर उल्टा लेट जाएं, यानी कि पेट के बल लेट जाएं। इसके बाद आप अपने दोनों हाथों को अपने लंग्स से सटा करके ज़मीन पर रख दें। साथ ही आप बाकी शरीर को ऊपर की तरफ उठा लें। इस आसन से न केवल आपके पेट की चर्बी कम होगी बल्कि आपको कमर दर्द से भी राहत मिलेगी, यानी कि ये आपके शरीर के लिए एक बहुत अच्छा व्यायाम है। बैक भी आपकी सही रहती है और आपका इससे वजन भी कंट्रोल में रहता है। लेकिन इस आसन को करते वक्त कुछ सावधानियां हैं जिन्हें रखना चाहिए। गर्भवती औरतें, हाइपरथायराइड, हार्निया, पेप्टिक अल्सर और।
पीठ पर चोट से ग्रस्त लोग इस आसन को बिल्कुल न करें क्योंकि उनके लिए नुकसानदायक होगा। अब आइए जानते हैं अगले आसन के बारे में कि आप कौन सा आसन करेंगे तो मोटापे के लिए फ़ायदेमंद होता है। बालासन। जी हाँ, बालासन के नाम से ही यह साफ जाहिर होता है कि यह बच्चों की तरह किया जाने वाला एक आसन है। दरअसल इस आसन में आपको बच्चों की तरह पोजीशन लेनी होती है। इसके लिए आप सबसे पहले अपने घुटनों के बल बैठ जाइए और अपने दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठा लीजिए। इसके बाद धीरे धीरे आगे की तरफ झुकना शुरू कर देना है आपको और हथेलियों को ज़मीन से लगा देना है। इस आसन को करते समय इस बात का खास ध्यान रखें कि आसन करते समय आपकी चेस्ट थाई के बिल्कुल ऊपर होनी चाहिए। इससे आपके पेट की चर्बी कम हो जाएगी, साथ ही आपका लोअर कमर दर्द भी ठीक हो जाएगा। इसमें सावधानियां जान लीजिए। प्रेग्नेंट स्त्रियां, घुटनों के दर्द से पीड़ित लोग इस आसन को न करें, अन्यथा उनकी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। अब आइए जान लेते हैं weight loss के लिए अगले आसन के बारे में। धनुरासन। जी हाँ, धनुरासन भी पेट की चर्बी के लिए फायदेमंद आसन है। इसके लिए आप ज़मीन पर उल्टे लेट जाएं और अपने हाथ और पैरों को ऊपर उठाते हुए पैरों को पकड़ लें। कोशिश करें कि आप इस आसन को करते समय पेट के बल ही रहें ताकि आपके पेट की चर्बी जल्दी कम हो सके। बैक पेन के लिए यह संधि काफ़ी फायदेमंद सिद्ध होती है। इसके अलावा आप कर सकते हैं पवन मुक्तासन। पवन मुक्तासन के लिए सबसे पहले अपने दाएं पैर को मोड़कर छाती से लगा लें। इसके बाद आप अपने हाथों की उंगलियों को घुटने के नीचे ले जा करके आपस में मिलाकर पकड़ लें। फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए सिर को ऊपर उठाएं और नाक से घुटने का स्पर्श करें। इसके बाद क्रमवार बाएं पैर से भी इसी प्रकार से आसन का अभ्यास करें और दोनों पैरों से एक साथ इस क्रिया को दोहराएं। यह आसन पेट की चर्बी, वायु विकार, अपच, गठिया, कमर दर्द, इन सभी रोगों में फ़ायदेमंद सिद्ध होता है। आपको रेगुलर करना चाहिए। आप अगर स्वस्थ हैं तो भी आपको हर रोज़ ज़रूर योगासन करने चाहिए। हार्निया और कंधे के दर्द से पीड़ित रोगी इस आसन को ना करें क्योंकि उनके लिए ये फ़ायदेमंद नहीं होगा। जी हाँ, लेकिन इसके साथ साथ आप अपनी डाइट का भी ख़ास ख्याल रखें। अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है ये। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अपने लाइक्स और कमेंट्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी ये जानकारी, और ध्यान रखें कि आपको हर रोज़ एक्सरसाइज हर हाल में करना ही चाहिए। और जो लोग ऑफिस में कार्य करते हैं उन्हें थोड़ी थोड़ी देर बाद यानी कि आधे से एक घंटे बाद 5 मिनट के लिए टहल लेना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है। आपको अगर स्वस्थ रहना है, आपकी आँखों को स्वस्थ रखना है, आपकी बैक को स्वस्थ रखना है, आपके वजन को आपको नियंत्रित रखना है तो ये करना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ साथ आप सभी से अनुरोध है कि चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें ताकि जब भी नई वीडियोज़ मैं आप सभी के लिए अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले मिल जाए। ये थी आज की जानकारी। नए एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।